हेलो दोस्तों, मैं नवाज आप सभी का वेलकम करता हूं इस चैनल पर। दोस्तों, अभी तक आपने Conditional Formatting या तो Conditional Function सुना ही रहोगे, बट आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंडीशनल ग्राफ्स या तो चार्ट्स की। तो आज का वीडियो कुछ नया होगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। जैसे कि आप आपके स्क्रीन पर देख सकते हो कि हमारे जो ग्राफ्स है, ये देखिए रेड एंड ग्रीन आपकी जो डेटा बार्स है ये ऑटोमेटिकली चेंज हो रहे हैं। सो बेसिकली यहाँ पे हमने टारगेट वैल्यू सेट की है। अगर आपकी टारगेट वैल्यू चेंज होती है तो टारगेट वैल्यू के बेस पे आपके जो ग्राफ्स के जो बार है वो ऑटोमेटिकली ग्रीन एंड रेड में हम सेट करने वाले हैं कि कब आपके, अ, बार्स जो है वो ग्रीन होंगे और कब रेड होंगे, ताकि आपको एक व्यू में आइडिया पता चल जाए कि बेसिकली आपका डेटा अच्छा परफॉर्म कर रहा है या नहीं परफॉर्म कर रहा है। सो बेसिकली दोस्तों, अगर आपको कोई भी क्वेरी या डाउट हो, आप मुझे इस नीचे ईमेल एड्रेस पे मेल कर सकते हो या तो आप आपका मैसेज नीचे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे हुए हम अपने स्क्रीन पर चलकर इस चीज़ को समझते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे डेटा चाहिए, तो मैं जाता हूँ हमारी एक्चुअल शीट में, तो हम वही डेटा यूज़ करते हैं जो हमने वीडियो प्रेजेंटेशन के लिए यूज़ किया है। हम सेम डेटा के ऊपर ही मैं आपको बताऊँगा कि ये चीज़ कैसे क्रिएट की जाए। तो मैंने यहाँ पे कुछ पंद्रह एंट्रीज लिया हूँ और मैंने यहाँ पे दो कॉलम बनाए हूँ, एक मार्क्स का है और एक परसेंटेज का। तो बेसिकली हम यहाँ पे दो ग्राफ्स बनाने वाले हैं। एक ग्राफ जो होगा वो बेस्ड ऑन मार्क्स होगा और जो दूसरा ग्राफ है वो बेस्ड ऑन परसेंटेज होगा। और हम यहाँ पे जो ग्राफ है ये सारा का सारा डायनामिक बनाने वाले हैं। इसका मतलब आप एक सेल है, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, दो सेल्स है, एक सेल मार्क्स के लिए और एक सेल परसेंटेज के लिए डेडिकेट करूँगा, जिसके अंदर हम वैल्यू चेंज करेंगे, वो वैल्यू के बेस पे आपके ग्राफ जो है वो ऑटोमेटिकली आपके चेंज हो गए। तो चलिए मैं एक काम करता हूँ, दो सेल डेडिकेट करता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक आई थ्री को डेडिकेट करता हूँ और जे थ्री को डेडिकेट करता हूँ। तो मैं आई थ्री के अंदर क्या करने वाला हूँ, मैं आई थ्री के अंदर मार्क्स डाल दूंगा और जे थ्री के अंदर जो है मैं यहाँ पे परसेंटेज का टारगेट डाल दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मार्क्स का एक रफ, अ, टारगेट पहले ही असाइन कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि सिक्सटी। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, ये बेस्ड ऑन दिस मार्क्स मैं कैलकुलेट करूँगा कि अगर आपके मार्क्स सिक्सटी या सिक्सटी से ऊपर है तो हम चाहेंगे कि जो आपका ग्राफ का बार होगा वो ग्रीन हो जाए, और जैसे ही आपका मार्क्स सिक्सटी के नीचे चला जाता है तो आपका जो बार, बार होगा वो रेड कलर का होगा। सेम हम परसेंटेज के साथ भी करने वाले, तो मैं परसेंटेज के लिए फ़िलहाल के लिए मैं फिफ्टी फाइव परसेंट डेडिकेट करता हूँ कि अगर आपका परसेंटेज का वैल्यू फिफ्टी फाइव या फिफ्टी फाइव से ऊपर है तो हम चाहेंगे कि आपका जो ग्राफ का बार है वो आपका ग्रीन हो जाए, और फिफ्टी फाइव के नीचे जो भी वैल्यू होगी वहाँ पे हम चाहेंगे कि आपका ग्राफ का जो बार है वो रेड हो जाए। तो चलिए ये हो गया। अब उसके बाद अगर आप ये सोच रहे हो कि आपकी ग्राफ जो है वो या ये डेटा के ऊपर अगर बनने, बनने वाले हैं तो ये आप गलत सोच रहे हो, बिकॉज इस चीज़ के लिए हमें यहाँ पे कुछ वर्किंग करना होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप एक कॉलम का वर्किंग कर रहे हैं तो उसके लिए हमें दो सपोर्टिंग कॉलम लगने वाले। तो चलिए मैं काम करता हूँ, सबसे पहला मार्क्स के लिए एक डेडिकेटेड वर्किंग कॉलम बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पे मार्क्स के लिए सबसे पहला मार्क्स ग्रीन बार के लिए मैं यहाँ पे ये चीज़ करने वाला हूँ, सेम मैं यहाँ पे रेड बार के लिए भी करूँगा। तो हमें यहाँ पे दो कॉलम लगने वाले हैं, एक आपके ग्रीन बार के लिए और दूसरा आपके रेड बार के लिए। अभी हमें यहाँ पे कुछ फॉर्मूला पुट करना है। तो देखिए बेसिकली मैं यहाँ पे इफ़ कंडीशन यूज़ कर रहा हूँ। इफ़ में मैं लॉजिक में ये बोल रहा हूँ कि अगर ये पहले स्टूडेंट का मेरा marks greater than and equal to जो मैंने आई थ्री सेल डेडिकेट किया ये उससे ऊपर जाता है, तो आपको और एक काम करना है, ये आई थ्री को फ्रीज करना है, बिकॉज हम ये फॉर्मूला को नीचे ड्रैग करने वाले। तो मैंने यहाँ पे आई थ्री को क्या कर दिया हूँ, मैंने यहाँ पे एब्सोल्यूट बना दिया हूँ। ओके, उसके बाद मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर ये मेरा मार्क्स 60 या 60 से ऊपर है तो क्या करिए, जो मेरा यहाँ पे मार्क्स कॉलम में जो मार्क्स है वो ही डाल दो। अगर नहीं है तो आप क्या करो, वहाँ पे एन ए का एरर थ्रो कर दो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर आपका देखिए मार्क्स यहाँ पे 60 से ऊपर है तो देखिए यहाँ पे 76 इसने ये कर दिया। अब ये फॉर्मूला को मैं नीचे तक ड्रैग करता हूँ। देखिए जहाँ पे भी जो भी स्टूडेंट का मार्क्स आपका 60 के नीचे है वहाँ पे आपका एन ए का एरर आया। देखिए अभी हमें रेड बार के लिए भी बनाना है तो मैं सेम फार्मूला वैसे ही फार्मूला बनाने वाला हूँ। मैं यहाँ पे कंडीशन में ये बोलने वाला हूँ जो आपका मार्क्स है अगर ये लेस देन आपका जो टारगेट वैल्यू है तो हम यहाँ पे आई थ्री देंगे और इस चीज़ को फ्रीज कर देंगे। अगर ये यहाँ पे ट्रू होता है तो आप क्या करो, जो मार्क्स है वही दे दो, और नहीं है तो आपको सेम एन ए का एरर थ्रो करना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपका जो आपका ग्रीन बार में जहाँ पे वैल्यू आई है वो यहाँ पे आपका एन ए का एरर थ्रो कर रहा है, और जहाँ पे ग्रीन बार में एन ए है वो यहाँ पे वैल्यू आई है। तो इसका मतलब हमारा फॉर्मूला जो है यहाँ पे परफेक्ट है। ओके, अभी हम क्या करने वाले हैं, सेम परसेंटेज के साथ भी करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे परसेंटेज के भी दो कॉलम बना देता हूँ, एक आपका ग्रीन के लिए और सेम आपका मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे रेड के लिए भी एक बना देता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक रेड के लिए बनाता हूँ। अब जो हमारा फॉर्मूला है वो हमारा फॉर्मूला सेम ही होगा। हम यहाँ पे इफ़ डालते हैं, इफ़ में हम सिर्फ हमारा सेल रेफरेंस चेंज होगा। मैं बोलता हूँ यहाँ पे अगर आपका एफ फाइव जो है वो आपका greater than and equal to J three है तो हमको जे थ्री को यहाँ पे फ्रीज करना है। अगर वो है तो हम क्या करेंगे, एफ फाइव देंगे। अगर नहीं है तो आपको क्या करना है, एन ए का एरर थ्रो करना है। तो देखिए यहाँ पे ये फॉर्मूला भी आपका नीचे तक ड्रैग कर दिया। अब मैं यहाँ पे इसको परसेंटेज में, परसेंटेज फॉर्मेटिंग में चेंज करता हूँ, तो उसके लिए मैं प्रेस करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट और मेरा फाइव। तो यहाँ पे क्या है, आपका परसेंटेज का फॉर्मेटिंग आ गई है। अब सेम फार्मूला मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ, इफ़ आपका जो भी एफ फाइव है ये लेस देन आपका जे थ्री है और इस चीज़ को फ्रीज़ करना है, तो अगर ये है तो हम यहाँ पे ये सेम चीज़ डेडिकेट कर देंगे, वरना हम एन ए का एरर थ्रो कर देंगे। ठीक है, अब इस चीज़ को भी मैं नीचे तक ड्रैग करता हूँ और अब क्या है, मैं फॉर्मेटिंग दे देता हूँ परसेंटेज का। तो चलिए ये हो गया आपका आपका वर्किंग। अब इसके बाद हम यहाँ पे ग्राफ्स बनाते हैं। तो सबसे पहले हम ये एक्टिव सिलेक्शन को ये डेटा से अलग कर देते हैं, बिकॉज मैं यहाँ पे एक ब्लैंक ग्राफ को इंसर्ट करने वाला हूँ। उसके बाद मैं आता हूँ इंसर्ट टैब में और उसके बाद मैं यहाँ पे देखिए इंसर्ट कॉलम और बार चार्ट जो है मैं यहाँ पे आता हूँ और ये आपका जो सेकंड ऑप्शन है स्टैक्ड कॉलम, मैं इस चीज़ का यूज़ कर रहा हूँ। ओके, यहाँ पे देखिए ब्लैंक ग्राफ आ गया। अभी इसके अंदर हमें डेटा डालना है। तो देखिए मैं यहाँ पे आपका जो डिज़ाइन टैब है चार्ट का, मैं यहाँ पे आता हूँ, सेलेक्ट डेटा ऑप्शन पे जाता हूँ। देखिए यहाँ पे आने के बाद लेजेंड एंट्रीज में जो सीरीज़ है, इस सीरीज़ में सबसे पहला मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ। अब सीरीज़ नेम जो होगा वो मेरा मार्क्स ही होने वाला है, तो मैं यहाँ पे बताता हूँ जो ई फोर है वो मेरा सीरीज़ नेम होगा। अब जो सीरीज़ की वैल्यू है तो हम यहाँ पे ये ग्रीन बार देने वाले हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे देने वाला हूँ जो हमने एल फाइव से आपका एल नाइनटीन है, मैं यहाँ पे ये चीज़ को डेडिकेट करने वाला हूँ ग्रीन बार के लिए। ओके, देखिए यहाँ पे के तो यहाँ पे जो जो एन ए को छोड़ के जितने भी आपके सेल्स में वैल्यू है वो सारी की सारी यहाँ पे आ चुकी है। तो क्या क्या करते हैं, ये आपका ग्रीन है, तो मैं अभी फ़िलहाल क्या करता हूँ, ये जो आपका डेटा बार है ये बार का कलर चेंज करता हूँ। तो मैं पहले सबसे पहले इसको सेलेक्ट करता हूँ, फॉर्मेट में आता हूँ, यहाँ पे शेप फिल पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे ये लाइट ग्रीन जो है मैं इस चीज़ को दे देता हूँ और शेप आउटलाइन में जाके मैं नो आउटलाइन कर देता हूँ। ठीक है, अब हमारा ग्रीन बार आ चुका है। अब इसके बाद हमें रेड बार का भी बनाना है। तो मैं वापस से ये ग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद डिज़ाइन में आता हूँ, सेलेक्ट डेटा पे जाता हूँ। अब ये लेजेंड एंट्रीज में मैं क्या करूँगा, और एक ऐड करूँगा। इसका भी जो आपका सीरीज़ नेम है मैं मार्क्स ही दूंगा और जो सीरीज़ वैल्यू है, अब ये सीरीज़ वैल्यू में मैं क्या करने वाला हूँ, जो हमने यहाँ पे मार्क्स रेड की वर्किंग की थी, मैं यहाँ पे ये चीज़ का दे दूंगा रेफरेंस और ओके दबा दूंगा और ओके दबाऊंगा। देखिए अब यहाँ पे ये ऑरेंज कलर का आ चुका है। अब इसको भी हम सेलेक्ट करेंगे, अब फॉर्मेटिंग में जाएंगे और शेप फिल में जाके हम रेड बताएंगे और शेप आउटलाइन में जाके हम नो करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे बस ये ग्राफ की थोड़ी सी फॉर्मेटिंग करेंगे। तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे ये जो ग्रिड लाइन्स है इस चीज़ को फ़िलहाल के लिए हटा देता हूँ। अब उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, ये बार्स को सेलेक्ट करने वाला हूँ और उसके बाद फॉर्मेट डेटा पे आने वाला हूँ। ये जो आपका गैप विथ है मैं ये थोड़ा सा इंक्रीज़ करता हूँ बिकॉज मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसका थिकनेस बढ़ाना चाहता हूँ। ठीक है, चलिए ये अच्छा लग रहा है, फोर्टी फोर परसेंट मैंने यहाँ पे दे दिया है। ठीक है, चलिए मार्क्स का हमारा ग्राफ रेडी हो चुका है। तो हमें ऐसे ही और एक सेम ग्राफ हमें परसेंटेज के लिए भी देना है। तो मैं क्या करता हूँ, वापस से कोई ब्लैंक सेल को सेलेक्ट करता हूँ, इंसर्ट में आता हूँ और वापस से मैं सेम जगह पे जाता हूँ। बट राइट नाउ अभी मैं इस ये वाला आपका टू डी बार यूज़ करने वाला हूँ। अभी पहले हमने column chart का यूज़ किया था, अभी हम यहाँ पे स्टैक्ड bar chart का यूज़ करेंगे। ठीक है, मैंने यहाँ पे वापस से ब्लैंक लेके आ गया हूँ। अभी हमें सेम चीज़ करना है जैसे हमने मार्क्स के लिए की थी। सबसे पहला मैं यहाँ पे डिज़ाइन में जाऊँगा, यहाँ पे सेलेक्ट डेटा ऑप्शन पे जाऊँगा, ऐड पे जाऊँगा, यहाँ पे सीरीज़ नेम में मैं यहाँ पे परसेंटेज वाला सेल रेफरेंस देता हूँ। सीरीज़ वैल्यू में सबसे पहले हम यहाँ पे ग्रीन का रेफरेंस दे देंगे और यहाँ पे ओके दबा देंगे, ओके दबा देंगे। अब हमें क्या करना है, ये सेलेक्ट करके फॉर्मेट में जाके शेप फिल में जाके इसको सबसे पहला ग्रीन करना है, आउटलाइन में जाके नो आउटलाइन बताना है। ओके, अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें रेड का भी यहाँ पे ये करना है। तो हम यहाँ पे डिज़ाइन में आते हैं, वापस से सेलेक्ट डेटा पे ऐड पे जाते हैं। यहाँ पे सीरीज़ नेम में सेम आपका परसेंटेज ही होगा। सीरीज़ वैल्यू में हम क्या करने वाले हैं, ये रेड का सेल रेफरेंस देंगे और यहाँ पे ओके दबाएंगे। वापस से हम यहाँ पे ओके दबाएंगे, वापस से हम ये बार्स को सेलेक्ट करके फॉर्मेट में जाके शेप फिल में जाके यहाँ पे रेड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे वापस से बार्स की जो थिकनेस है इस चीज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो हम बार्स को सेलेक्ट करके फॉर्मेट डेटा सीरीज़ ऑप्शन पे जाके वापस से हम यहाँ पे क्या है इसकी थिकनेस इस तरह से बढ़ा देंगे। जितना भी हमें सूटेबल लगे हम उतना कर देते हैं, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे इस चीज़ को भी 43 44% के अराउंड रखते हैं और यहाँ पे क्लोज़ करते हैं। ग्रिड लाइंस को हम हटा देते हैं, ये ग्रिड लाइंस मुझे नहीं चाहिए। तो चलिए हमारा ग्राफ जो है अभी ऑलमोस्ट रेडी है। तो चलिए अब एक काम करते हैं, सबसे पहला ग्राफ्स को चेक करते हैं कि ये डायनामिकली काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आपके ग्राफ्स जो है ये चेंज हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहला मार्क्स की वैल्यू को चेंज करके देखता हूँ। अब मैं काम करता हूँ, यहाँ पे आपका टारगेट जो है 60 जो हमने सेट किया था, अब इस चीज़ को 75 कर देते हैं। देखिए एंटर मारा है, देखिए आपका जो फर्स्ट ग्राफ है ये अपडेट हो चुका है, कुछ आपके बार जो है ये रेड हो चुके हैं। एक काम करते हैं, सेम परसेंटेज के साथ भी करते हैं। परसेंटेज की वैल्यू मैं यहाँ पे 85% डाल के देखता हूँ। देखिए ये भी परफेक्ट काम कर रहा है। इसका मतलब हमारे जो ग्राफ्स है ये डायनामिक हो चुके हैं ऑलरेडी। चलिए अब एक काम करते हैं, कुछ और फॉर्मेटिंग करते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पे एक्चुअल शीट में देखा, हमने यहाँ पे कुछ तो बैकग्राउंड का यूज़ किया, तो मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड पिक्चर का यूज़ किया है। मैं सेम पिक्चर को कॉपी करता हूँ और हमारी वर्किंग शीट में आके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये आपकी सेम पिक्चर आ चुकी है। ओके, अब क्या करने वाला हूँ मैं, जो हमने वर्किंग का सेल्स यूज़ किए हैं मैं ये दिखाना नहीं चाहता हूँ, तो यूजुअली मैं इसी के ऊपर इस चीज़ को सेट कर देता हूँ। ओके, मैंने इस तरह से सेट कर दिया तो किसी को पता नहीं चलेगा कि पीछे आपके वर्किंग के सेल्स यूज़ किए गए हैं, बिकॉज बेसिकली वो एक ही बार आपका टेम्पलेट सेट हो गया, बस हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे, आपके ग्राफ जो है ऑटोमेटिकली काम करेंगे। अभी ये दोनों ग्राफ को मैं क्या करने वाला हूँ, फ्रंट में लाने वाला हूँ। तो सबसे पहला मैं फर्स्ट ग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ, फॉर्मेट में जाता हूँ, यहाँ पे देखिए ब्रिंग टू फॉरवर्ड ऑप्शन है, मैं यहाँ पे ब्रिंग टू फ्रंट कर देता हूँ। सेम हम सेकंड ग्राफ के साथ भी करने वाले हैं। इस चीज़ को मैं सबसे पहला सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ब्रिंग टू फ्रंट लेके आते हैं। अब इसके बाद क्या है, उसके बाद हम इस चीज़ को सेट करते हैं जहाँ पे भी हमें करना है। बेसिकली मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ ये ग्राफ को और मैं इसी के साथ में यहाँ पे भी ये ग्राफ को सेट कर देता हूँ। अब दोनों को एक साथ अलाइन करना है तो मैं ये ग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद ये ग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ, फिर फॉर्मेट में आता हूँ, यहाँ पे अलाइन में आके अलाइन मिडल करता हूँ ताकि दोनों के दोनों एक साथ अलाइंड रहे। ओके, उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो ग्राफ है ये ग्राफ का बैकग्राउंड जो वाइट है मैं ये नहीं चाहता, मैं ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये ग्राफ को सेलेक्ट करूँगा, फॉर्मेट ऑप्शन में जाऊंगा, शेप फिल ऑप्शन में आके मैं यहाँ पे नो फिल ऑप्शन दूंगा ताकि हमें इस तरह से लुक आए। उसके बाद सेम मैं ये ग्राफ के साथ भी करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे फॉर्मेट में जाके शेप फिल में जाके नो फिल करूँगा। अभी यहाँ पे जो हमने यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे ये सारे टेक्स्ट जितने हैं ये ब्लैक है और बैकग्राउंड भी ब्लैक है, तो ये प्रॉपरली विजिबल नहीं है, तो हम उस चीज़ को वाइट कर देता हूँ। मैं सबसे पहले इस चीज़ को सेलेक्ट करता हूँ, फॉर्मेट में आके टेक्स्ट फिल में जाके मैं वाइट बता देता हूँ। उसके बाद नीचे वाले भी वाइट आपका यहाँ पे आके टेक्स्ट फिल में जाके मैं वाइट कर देता हूँ। सेम मैं सेकंड ग्राफ के साथ भी करूँगा, टेक्स्ट फिल वाइट, और यहाँ पे नीचे वाला एक्सेस जो है ये एक्सेस भी आपका टेक्स्ट फिल वाइट। चलिए ये भी काम हो चुका है। अगर आप हमारी एक्चुअल शीट में आए तो हमने यहाँ पे टारगेट और यहाँ पे देखिए ये भी चीज़ यूज़ की है। तो चलिए अब एक काम करते हैं, ये भी चीज़ इंसर्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे वर्किंग में आता हूँ, इंसर्ट ऑप्शन में जाके मैं यहाँ पे लेबल का यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स का यूज़ करता हूँ। ओके, टेक्स्ट बॉक्स यूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे इस चीज़ को प्लेस करता हूँ। तो सबसे पहला एक टेक्स्ट बॉक्स जो होगा वो होगा आपका टारगेट लिखा हुआ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ टारगेट। ओके, टारगेट लिख दिया है। ओके, उसके बाद हम इस चीज़ को थोड़ा सा फॉर्मेटिंग देते हैं। मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू जो है थर्टी टू कर देता हूँ। उसके बाद इसका अलाइनमेंट थोड़ा सा चेंज करता हूँ, इसको मिडल करता हूँ, इसको सेंटर करता हूँ और इसका फॉन्ट कलर जो है वो चेंज करके मैं वाइट कर देता हूँ। ओके, और उसके बाद इस चीज़ को बोल्ड कर देता हूँ। चलिए ये भी सेट हो चुका है। उसके बाद अगर उसके बाजू में हमें एक्चुअल टारगेट भी देना देना है तो हम और एक यही सेम चीज़ को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। अब इसके बाजू में ही रखते हैं। इसका जो विथ है ये थोड़ा सा कम कर देते हैं। बट अब ये जो टेक्स्ट बॉक्स होगा, ये टेक्स्ट बॉक्स जो होगा ये आपका आपकी जो हमने आई थ्री और जे थ्री यूज़ किए थे अब उससे लिंक होगा। तो देखिए बेसिकली मैं क्या करूँगा, जो भी आपकी I three की वैल्यू है ऑटोमेटिकली ये आपका टेक्स्ट बॉक्स में अपडेट होना चाहिए। इसी के लिए मैं ये टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करूँगा, फॉर्मूला बार में जाऊंगा और इक्वल टू मैं क्या बोलूँगा, इक्वल टू I three. देखिए ऑटोमेटिकली ये फ्रीज हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एंटर मारता हूँ। देखिए ऑटोमेटिकली जो आपकी I three की वैल्यू है वो ये ये आपके टेक्स्ट बॉक्स में आ चुकी है। अब इसकी भी फॉर्मेटिंग हम सेम करते हैं, जैसे कि टारगेट की हमने यूज़ की थी। तो हम क्या करते हैं, टारगेट को सेलेक्ट करते हैं, फॉर्मेट पेंटर में जाते हैं और ये टेक्स्ट बॉक्स पे आके इसको क्लिक कर देते हैं। देखिए यहाँ पे ये भी चीज़ आपकी सेट हो चुकी है। ओके, उसके बाद चाहिए तो ये टेक्स्ट बॉक्स को आप आउटलाइन देना चाहते हो, आप यहाँ से फॉर्मेट में आके शेप आउटलाइन में जाके आप वाइट बता सकते हो। सेम हम ये वाले के साथ भी करेंगे। ओके, चलिए अब ये अच्छा लग रहा है। अब सेम चीज़ हम क्या है, ये टेक्स्ट बॉक्स और इस चीज़ को ही दोनों टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे और इस चीज़ को कॉपी, अब ये दोनों टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको कॉपी पेस्ट करते हैं, बिकॉज हम यहाँ पे भी चाहते हैं टारगेट आपका आया तो हम यहाँ पे इस चीज़ को पेस्ट करते हैं। बट हमारा ये टेक्स्ट बॉक्स का जो I three cell reference दी थी अब वो चेंज हो जाएगी जे थ्री, तो मैं फॉर्मूला बार में इसको जे थ्री कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे देखिए 85% आ गया है। अभी बस ये जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स है इसकी फॉर्मेटिंग को हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और इसको थोड़ा सा आप इसकी विड्थ को इंक्रीज़ करो ताकि परसेंटेज भी आ जाए। देखिए अब अगर मैं मार्क्स की वैल्यू 45 करता हूँ तो देखिए ये चेंज हो गया है और आपका टारगेट के बाजू में जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें भी 45 आ चुका है। वैसे ही अगर अब मैं 55% करता हूँ तो यहाँ पे भी सेम हो रहा है।
तो होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसे लाइक और शेयर करना ना भूलना। तो ये वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.